दोस्तों, ये है Automatic Watch. इसका रिव्यू मैंने काफ़ी समय पहले किया था और अब मैंने ये नया Automatic Watch ख़रीदा हुआ है। और ये जो Automatic Watch है इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि ये Power Reserve Indicator के साथ में आता है। अभी जो Power Reserve Indicator है आपको एक आइडिया देता है कि ये जो वॉच है ये कितना घंटे तक चल सकता है बिना इसे पहने हुए। देखिए, जो Automatic Watches हैं, मैकेनिकल Automatic Watches, ये सेल्फ वाइंड सिस्टम के साथ में या फिर manual wind सिस्टम के साथ में आते हैं। इसमें दोनों सिस्टम दिया हुआ है, self wind as well as manual wind. और ये जो वॉच है जिसे मैंने काफ़ी समय पहले कवर किया था, इसमें सिर्फ ऑटोमेटिक वाइंड ऑप्शन दिया हुआ है। अभी जो ऑटोमेटिक वाइंड क्या है, बेसिकली ये जो वॉच है इसे आपको आपके हाथों में पहनना है और जब आप चलेंगे आपका जो हैंड मूवमेंट होने वाला है उसके बेसिस पर ये ऑटोमेटिकली सेल्फ वाइंड करने वाला है। मतलब कि आपको वाइंड करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपने ये जो वॉच है इसे तकरीबन एट घंटे आठ घंटे तक पहन के रखा तो एटलीस्ट इसमें इतना पावर आ जाता है कि अगले दिन तक भी ये चलता रहेगा। मतलब कि दूसरे दिन अगर आपने इसे फिर से पहन लिया तो बेसिकली आपको इसे वाइंड करने की ज़रूरत नहीं है, चलता रहेगा। तो ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज है इन Automatic Watches का। और जहाँ तक लाइफ का सवाल है, ये जो Automatic Watches हैं इनका जो लाइफ है काफ़ी बढ़िया होता है। इनफैक्ट लाइफ टाइम तक चल सकते हैं। तो ये है Forsining वॉच। अब ये जो वॉच है ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया हुआ है। तो इस टाइप की बॉक्स पैकिंग में आया हुआ है और बॉक्स के अंदर एक्चुअली मैंने वॉच को यूज़ करना शुरू कर दिया है। तो ये जो वॉच है इसके अंदर पैक था। वैसे इसकी जो पैकिंग है एकदम सिंपल टाइप की है। बॉक्स में आपको ये यूज़र मैनुअल मिलता है, ये वारंटी कार्ड भी दिया हुआ है एंड ये है Forsining Watch का टैग और ये है वॉच। वैसे इसका जो प्राइसिंग है उसके हिसाब से जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है, फिनिशिंग काफ़ी अच्छा है, नॉट बैड। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इसकी जो क्वालिटी है वो इतना बढ़िया होगी। तो ये सिल्वर डायल के साथ में आता है और ये Automatic Watch है। ये जो Automatic Watches है इनका अगर आप बेस देखें और इस तरीके से अगर आप मूव करेंगे तो देख सकते हैं कि एक रोटेटिंग मैकेनिज्म दिया हुआ है, जो कि बेसिकली जब आप इस वॉच को हाथों में पहनेंगे तो सेल्फ वाइंड करता है, आपको बार बार इसे वाइंड करने की ज़रूरत नहीं है। इस वॉच का जो स्ट्रैप है ये लेदर मटेरियल का बना हुआ है। वैसे मैं भी आगे चल के मैं जो स्ट्रैप है इसे चेंज कर दूंगा, लेकिन फ़िलहाल वॉच काफ़ी बढ़िया लग रहा है मुझे। खास करके ये जो Automatic Watch है इसका एक feature है जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया और वो है Power Reserve. देख सकते हैं कि जो Power Reserve है ये टेन और ट्वेंटी, ऑलमोस्ट टेन और ट्वेंटी के बीच में आ चुका है। मतलब कि इतना आवर्स ये चल सकता है। उसके बाद में मुझे इसे वाइंड करना पड़ेगा या फिर अगर मैं हाथों में पहनूं तो ये ऑटोमेटिकली सेल्फ वाइंड करता रहेगा। तो ये जो वॉच है मुझे पहने हुए तकरीबन छः घंटे के आसपास हो चुके हैं और देख सकते हैं कि इस दौरान थोड़ा सा मूवमेंट मैंने किया था तो उस दौरान इतना ऑटोमेटिकली ये रिजर्व में आ गया है, मतलब कि सेल्फ वाइंड करते करते। लेकिन अगर मुझे इसे manual wind करना है तो वो ऑप्शन भी अवेलेबल है। यहाँ पे देखिए ये जो क्राउन है इसे घुमाते ही ये देखिए ये अब मैं manual winding कर रहा हूँ, जो रेजिस्टेंस है वो मैं फील कर पा रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि जो रिज़र्व इंडिकेटर है ये बढ़ते जा रहा है। तो मैं इसे घुमाते जाता हूँ, घुमाते जाता हूँ ताकि ये तकरीबन 30 और 40 के बीच में आ जाए। तो ये भी एक तरीका है ये जो वॉच है इसे वाइंड करने का, ताकि ये चलता रहे और आप बेसिकली आप इसे हाथों में पहन सकते हैं और ये सेल्फ वाइंड भी करता रहेगा। तो इसमें छोटा कांटा है, बड़ा कांटा है, ये है सेकंड्स का कांटा और यहाँ पर डेट है। देख सकते हैं कि यहाँ पर तीन बटन्स दिया हुआ है। एक तो है ये क्राउन जिससे यूज़ करके आप जो टाइम है उसे एडजस्ट कर सकते हैं। ये जो बटन यहाँ पे दिया हुआ है ये बेसिकली शो के लिए है, ये फंक्शनल नहीं है। इनफैक्ट अगर इसे निकालते भी तो भी काफ़ी अच्छा लगता। नॉन फंक्शनल बटन यहाँ पर है, ये जो बटन है ये फंक्शनल है। इसे प्रेस करते ही यहाँ पर जो डेट है वो चेंज होता है, मतलब कि एक टिक करके आगे बढ़ता रहता है। तो फिलहाल मैं वो चेंज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये देखिए ये मुझे वॉच काफ़ी पसंद आया। Automatic watch है और Power Reserve Indicator के साथ में आता है। इससे आपको आइडिया मिल जाता है कि कितना पावर बचा हुआ है, मतलब कि कितना घंटे तक ये ऑटोमेटिकली, अगर मैं इसे पहनता नहीं हूँ, टेबल पे रखा हुआ है तो उतना देर तक ये चलता रहेगा। अभी जो watches है इनका थोड़ा सा आपको केयर रखना है। केयर ये है कि आपको इसे गिराना नहीं है क्योंकि ये मैकेनिकल है, अंदर अगर कुछ पार्ट्स हिल गया तो मे बी इशू आ सकता है, लेकिन चांसेस काफ़ी कम है। लेकिन फिर भी कोशिश कीजिए कि ये आपके हाथ से ना गिरे। और दूसरी चीज़ ये है कि मैग्नेट के पास इसे, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट के पास इसे ना लेके जाइए, क्योंकि अगेन अंदर जो है पार्ट्स वो मेटल के हैं, इशू आ सकता है। प्लस ये जो वॉच है ये वाटर रेजिस्टेंट नहीं है। ये जो वॉच है ये टेन बार वाटर रेजिस्टेंट है, तो इसका भी आपको ध्यान देना है। हर एक वॉच जो है वो अलग अलग टाइप के होंगे, जितना ज़्यादा वाटर रेजिस्टेंट होगा उतना ही महंगा हो जाएगा। अब ये जो वॉच है इसका जो प्राइसिंग है ये मुझे पड़ा तकरीबन दस हज़ार रुपये के आसपास। वैसे अगर आप इसे इंटरनेशनल मार्केट से ख़रीदते हैं तो वहाँ पर आपको कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी और मे बी आपको ये और भी सस्ते दाम में मिल सकता है, तकरीबन छः हज़ार के आसपास। तो दोस्तों आप इस टाइप के वॉच जिसमें Power Reserve Indicator दिया हुआ है उसे ख़रीदना पसंद करेंगे या फिर इस टाइप के watches, दोनों ही Automatic watches हैं, इसमें Power Reserve Indicator नहीं दिया हुआ है। कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। वैसे ये जो वॉच है ये मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था। अगर आप ये ख़रीदना चाहते हैं लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।